दोस्तों आज हम कंपेयर करने वाले हैं X80K Sony का जो Smart TV था, जो 2022 मॉडल था, या जो नया लॉन्च हुआ है जो कि X80L, उन दोनों में डिफरेंस क्या है, क्या मेन डिफरेंस है, प्राइस में डिफरेंस क्या है और कौन सा आपको परचेज करना चाहिए, क्या 80K बहुत बेहतर ऑप्शन हो गया क्योंकि उसके प्राइस घट गए हैं। दोस्तों सबसे पहले डिजाइन की बात करें तो मैंने आपको जैसे कि बताया था जो नया वाला TV लॉन्च हुआ है वो डिजाइन बिल्कुल बिल्कुल आपको सिमिलर ही देखने मिलेगा और प्रीमियम बिल्ड क्वालिटी सोनी के TV की मिलती है। बेजल्स आपको बहुत कम दिखाई देंगे और बैक साइड से देखेंगे आपको स्क्वायर पैटर्न दिखाई देगा जो कि बहुत ही खूबसूरत है। प्रीमियम क्वालिटी का आपको जो है ऑप्शन मिलता है। तो दोनों ही TV लगभग लगभग सिमिलर दिखाई देंगे डिजाइन के मामले में। अगर बात करें बात करें साइजेस के तो यहाँ पे 43 से लेके आपको जो है लगभग 75 इंच तक दोनों ही TV में मिल जाएंगे ऑप्शन, बट आपको जो नया वाला है वहां पे 85 ऑप्शन है। दोस्तों यहाँ पे कुछ X80L जो 2023 मॉडल है, कुछ मॉडल लॉन्च नहीं हुए हैं, उनके प्राइस अभी आए नहीं है, बट जो आए हैं वो आपको बताएंगे। तो यहाँ पे अगर कहें साइजेस का डिफरेंस पता लग गया आपको, डिजाइन का पता लग गया। पिक्चर क्वालिटी की बात करें तो दोस्तों दोनों ही TV में आपको 60 हर्ट्ज या 50 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के लिए यहाँ पे लोग कंफ्यूज होते हैं कि 50 हर्ट्ज है या 60 हर्ट्ज है, 10 हर्ट्ज का। तो यहाँ पे अलग अलग जो है ना कंट्री के हिसाब से कुछ हर्ट्ज जो है 10 हर्ट्ज घट जाते हैं, किसी कंट्री में आपको ये मिलेगा, किसी में ये, तो ज़्यादा कंफ्यूजन इसमें होने की जरूरत नहीं है। अब बात करते हैं दोनों में डॉल्बी विजन आपको मिलेगा, साथ ही लाइट सेंसर भी मिल जाएगा दोनों ही, चाहे पुराना ले लीजिए या नया ले लीजिए, तो वहाँ डॉल्बी विजन IQ वाला एक जो है फीचर आपको मिल जाएगा। ऑटो जो है ब्राइटनेस ऑन होगी तो वो अच्छा ऑप्शन आपको यहाँ पर मिलेगा। HDR10, HLG जैसे फीचर्स आपको इसमें मिल जाएंगे जो कि बहुत ही कमाल के हैं। दोस्तों यहाँ पे 4K HDR processor X1 मिलेगा जो कि पुराने में था, वो वही आपको यहाँ पर मिलेगा। ट्राइलुमिनस प्रो जो है आपको मिलेगा, तो काफ़ी अच्छी जो है टेक्नोलॉजी है ट्राइलुमिनस प्रो, उसमें कलर बहुत ही परफेक्ट मिलते हैं, अप स्केलिंग वगैरह सब होता है। और दोस्तों यहाँ पे लाइव कलर टेक्नोलॉजी भी आपको मिल जाएगी, ऑब्जेक्ट कॉन्ट्रास्ट रीमास्टर जैसे फैसिलिटी, बहुत सारे ऑप्शन हैं। पिक्चर क्वालिटी में दोनों में कोई आपको डिफरेंस नजर नहीं आएगा। दोस्तों मोशन फ्लो टेक्नोलॉजी की बात करें, XR200 मिलेगा 50 हर्ट्ज पर, तो यहाँ पे आपको जो है दोनों में सिमिलर मिलेगा। मोशन बहुत अच्छे से प्रेजेंट होंगे जिससे कि आपको परफेक्ट कहें तो किसी मूवी में अगर हाई स्पीड सीन है या स्पोर्ट्स देख रहे हैं तो उसमें बहुत अच्छे तरीके से आपको जो है पिक्चर क्वालिटी नजर आएगी। तो दोनों में ही सिमिलर सिमिलर है। साउंड की बात करते हैं तो यहाँ दोनों ही TV में आपको 10 10 वॉट्स के स्पीकर मिलेंगे जो कि 20 वॉट्स हो जाते हैं, और आपको यहाँ पर डॉल्बी एटमॉस और DTS सराउंड साउंड दोनों में ही मिल जाएगी। तो यहाँ पे एक अच्छा ऑप्शन है। साउंड यहाँ पे बढ़ सकती थी बट बढ़ाई दी गई है पुराने वाले, बट यहाँ पे 20 वॉट जो साउंड है वो सोनी के जो स्पीकर होते हैं बहुत ही कमाल की साउंड होती है। आपको एक एक वोकल्स और जो साउंड की एक एक क्लियरिटी है वो आपको सुनाई देगी। मैंने पर्सनली सुनी है तो बहुत ही कमाल की ये लगती है। मतलब कहें तो कहेंगे कि यार सोनी की साउंड तो ऑलमोस्ट टॉप ऑफ द लाइन है, तो वहाँ पे आपको यहाँ पे कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। दोस्तों यहाँ पे बेस रिफ्लेक्स, स्पीकर और एक्स बैलेंस जो है वो ऑप्शन मिल जाएंगे, तो दोनों में ही सिमिलर सिमिलर ऑप्शन आपको मिल जाते हैं। दोस्तों दोनों ही TV में आपको ब्रेविया कैम का ऑप्शन मिलेगा, बट वो एक्सटर्नल ऑप्शन आपको मिलेगा, मतलब आप ऑप्शनल खरीद सकते हैं, तो आप उससे वीडियो कॉल गूगल मीट वगैरह पर कर सकते हैं, तो बहुत अच्छा ऑप्शन है। दोस्तों यहाँ पे सॉफ्टवेयर की बात करें तो दोनों में ही गूगल TV मिलेगा, एंड्रॉइड 11 पर चलेगा। बट दोस्तों यहाँ पे X80K जो है वहां पर आपको सिक्सटीन जी बी इंटरनल मेमोरी मिलेगी जो ऑन बोर्ड है, और यहाँ पे इस बार मेमोरी डबल कर दी गई, थर्टी टू जी बी मेमोरी कर दी गई 2023 मॉडल यानी कि L में आपको मिलेगा। तो यहाँ पे एक बड़ा डिफरेंस आपको नजर आएगा। गूगल वॉइस असिस्टेंट मिलेगा, यहाँ पर नए में हैंड्स फ्री मिलेगा और उसमें आपको रिमोट के थ्रू मिलेगा, तो यहाँ पे ये डिफरेंस आपको नजर आएगा। दोस्तों क्रोमकास्ट जैसे feature, Apple AirPlay 2, Alexa built in, सब ऑप्शन आपको मिलेंगे। तो यहाँ पे ये बहुत ऑप्शन, अगर आपके पास आईफोन है तो दोनों ही TV में आप इजीली जो है कास्ट कर सकते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं कि यहाँ पर गेमिंग फीचर जो PS5 के लिए है, तो दोनों ही TV में आपको HDR gaming जैसे ऑप्शन मिलेंगे, ऑटो टोन जन मोड भी मिल जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे गेम मेन्यू इंट्रोड्यूस किया है नए वाले में, तो सारे फीचर जो गेम से रिलेटेड है वहीं पर मिलेंगे, चाहे VRR हो, ऑटो लो लेटेंसी मोड हो या HDR mode हो या गेमिंग जो मोड हो, तो ऑटोमेटिकली स्विच कर सकते हैं मूवी से लेके आप जो है एक क्लिक पर गेम पर, वो मिलता है आपको गेम मेन्यू में। तो 80K में आपको गेम मेन्यू नहीं मिलेगा, बट हो सकता है आने वाले दिनों में आपको वहां पर अपडेट देखने को मिल जाए, तो गेम मेन्यू भी वहां पे मिलेगा, क्योंकि काफ़ी नया TV है और बहुत अच्छे जो है उसमें स्पेसिफिकेशन और क्वालिटी वगैरह है। तो मुझे लगता है आने वाले टाइम में आएगा, बट फिलहाल अभी नहीं है। तो गेम मेन्यू बहुत अच्छा ऑप्शन है जहाँ पे आप सारी चीज़ें गेम से रिलेटेड देख सकते हैं। दोस्तों एक और बड़ा फीचर है, आपको ब्राविया कोर जो है X80L में देखने को मिलेगा, जबकि X80K में ब्राविया कोर नहीं मिलेगा। तो ब्राविया कोर क्या सर्विस है कि जैसे अमेजन प्राइम वीडियो, नेटफ्लिक्स या डिज्नी हॉटस्टार जो है कंटेंट देते हैं, तो ब्राविया कोर सोनी की जो ओरिजिनल मूवीज वगैरह है उनका सारा ऑप्शन वहां मिलता है, बट वो 80 मेगाबिट पर सेकंड पर चलती हैं। तो वो जो है जो मूवी आप देख रहे हो, अगर नेटफ्लिक्स की बात करें 11 से 15 मेगाबिट पर सेकंड पर आपको जो है डाटा ट्रांसफर रेट आता है, तो उसमें क्वालिटी बहुत बेहतर होती है। बट 80 बिट्स अगर आएंगे आपके इंटरनेट से तो वहाँ पे डाटा तो कंजम्पशन ज़्यादा होगा, बट वहाँ पे क्वालिटी सोचिए कि आपकी मूवी की क्वालिटी और साउंड की क्वालिटी कितनी बेहतर होने वाली। तो सोनी की तरफ से ये सर्विस है, तो ब्राविया कोर आपको X80L में देखने को मिलेगा, जबकि पुराने में नहीं मिलेगा। तो यहाँ पे कुछ चेंजेस हैं जो नए में आपको देखने को मिलेंगे। कनेक्टिविटी बात करें तो HDMI 2.1 दोनों में मिलेंगे, 4 2 USB port, Ethernet port, WiFi option, सब मतलब कनेक्टिविटी के बढ़िया ऑप्शन आपको मिल जाएंगे। दोस्तों अगर यहाँ पे प्राइजेस की बात करते हैं तो सोनी का X80K जो है उसका जो प्राइस है वो 62,990 रुपीज है, जो अभी कम प्राइस चल रहा है। अगर बात करते हैं L का तो उसका प्राइस आपको मिलेगा sixty nine thousand nine nine zero rupees, लगभग इतना रुपए मिलेगा या सेवेंटी थाउजेंड के करीब मिलेगा। तो यहाँ पे लगभग आठ नौ हजार रुपए का डिफरेंस आपको मिलेगा। दोस्तों यहाँ पे फिफ्टी इंच की बात करें ट्वेंटी ट्वेंटी टू मॉडल की, तो उसका प्राइस लगभग सेवेंटी थाउजेंड के करीब चल रहा है और जो नया मॉडल लॉन्च हुआ है उसका अगर प्राइस की बात तो दोस्तों seventy seven eight nine zero rupees, लगभग सेवेंटी एट थाउजेंड रुपीज में मिल रहा है। तो यानी कि आप कहें तो सारे जो मॉडल्स हैं उसमें लगभग आठ हजार रुपए के करीब जो है आपको डिफरेंस नजर आएगा। दोस्तों अब आपको लेना कौन सा चाहिए, तो देखिए मेरे हिसाब से तो X80K उतना ही बेहतर है जितना नया, बट कुछ एड ऑन फीचर है जैसे ब्रेविया कोर, तो बहुत अच्छी जो है, आप अगर इंटरनेट अनलिमिटेड यूज करते हैं, इंटरनेट का ज़्यादा यूज करते हैं और ओटीटी मूवीज़ देखते हैं तो ब्रेविया कोर आपके लिए एक बहुत ही बेहतर जो एक्सपीरियंस है, बहुत ही लाजवाब एक्सपीरियंस मिलेगा, जिस-, जिसमें कि ऑडियो और पिक्चर क्वालिटी बहुत ही बेहतर नजर आएगी। तो उसलिए जा सकते हैं। गेम मेन्यू ऐड ऑन हो गया है, थर्टी टू जी बी जो मेमोरी है वो आपको यहाँ पर ज़्यादा देखने को मिलती है। तो ये कुछ फीचर हैं जिससे आप नया ले सकते हैं। मेरे हिसाब से अगर आपका बजट का इशू है तो आप पुराना वाला ले लीजिए, अगर आपका बजट का इशू नहीं है तो नया वाला आपके लिए परफेक्ट है, क्योंकि जब कोई नया प्रोडक्ट आता है तो उसमें सॉफ्टवेयर अपग्रेड काफ़ी दिन तक मिलता है और प्लस आपको लेटेस्ट जो है फीचर भी मिलते हैं। तो डिस्क्रिप्शन में दोनों का लिंक है, आप कोई सा भी परचेज कर लीजिए, दोनों ही बेहतर है। मैंने आपको बता दिया, आप चॉइस आपकी है। इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेरी है कमेंट में लिखिए, पूछ सकते हैं। और उससे ऊपर थोड़ा ये एक सब्सक्राइब बटन है उसको प्लीज़ दबाइए, ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो आपको देते रहेंगे। और लेटेस्ट अपडेट के लिए ट्विटर इंस्टा पर ढूंढ जाइए, जिससे कि लेटेस्ट इंस्टेंट अपडेट आपको नई नई मिलती रहती है। तो दोस्तों आज की वीडियो के लिए इतना ही। Thank you so much, Vande Mataram.